हलो बच्चों, हम लोग आइस पढ़ेंगे समांतर श्रेडी, ठीक है? देखो समांतर श्रेडी हम अमारे पास क्या होगा? कि एक ऐसे संख्याओं का है ना और ऐसे एक अनुक्राम मनागी लितेगे जैसे मैंनमाना स्रिग्या 1, 3, 5, 7, 10, 10 तो ऐसे संख्याओं को एक अनुक्राम बना दिया अब अपन से पूछेगे कि बताओ क्या ये समांतर श्रेडी में है या नहीं है? आपको ही चेक करना है तो आप चेक कैसे करोगे? देखो समांतर श्री आंतर हमेशा क्या होता है, समां होता है तो कैसे देखो यहासे लानो मैंने इस 3 में से इस 1 को म falsch किया कितना है थो फिर मैंने इस 5 में से 10 को मْ किया इतना है? 2 बिने कि सबी के पीछ का अंतर काया दोग तो सबी के पीछ का अंतर समानाया तो मन कहते हैं कि कि अंतर है समानतर शेडी में है ठीक है इसी सरी के समानो अब ऐसे देदिया 1, 2, 4, 5, 6 ऐसे देदिया अब लगी इसको चेक करो कि समानतर शेडी में है या नहीं है तो देखो 2 में से 1 को माइनस क्या किता है 1 4 में से 2 को माइनस क्या कितना है 2 जहां पे ही अलग आ जाए अंतर, वहां पे ही। आपके रुख जाना है, आगे करने की गज़ना है। जहां पे यह अंतर अलग आ जाए वहां पे ही रुख जाना है और वहां पे ही हम भी कह देंगे कि यह है अनुक्राम समांतर शेडी में नहीं है ठीक है देखो आप जैसे में एक लेती हूँ 3, 6, 9, 5, 15 इस तरीकी से भी चला जाता है तो समांतर शेडी में हमें कहके देखना होता है एक तो होता है हमारे पास मैंने कहाँ पहले तो हमें चेक करना है कि समांतर शेडी में है या नहीं है तो करो देखो 6 में से 3 को माइनस किया 3 9 में से 6 को माइनस किया 3 12 में से 9 को माइनस किया 3 और पंद्रह में से भी बारा को माइनस किया तो भी इतना आया तीन यानि कि यह अंतर क्या आया? समान आया तो जो यह समान अंतर आ रहा है यह इसको हम जो बोलते हैं सार अंतर क्या बोलते हैं? ठीक है? तो जो यह अंतर आता है उसको कहा रहते हैं सार अंतर तो एक ची समल पता रिखे n renewable अजय है स्की इसको हम लोग लीते है स्मॉल tesे और इसमें प्रत्मपद ठीक कैंड कते हैं आंपे 3 मैं ने कहा कि इस Turkish order के आगे के 4 पद लिखी है 5 तो पहले से ही है छता पद लिखूंगो हमें क्या आने की च्छटा पद तो च्छटा पद देखो क्या होगा जो इस पांच में पद में इस सार मंतर को जोड़ दो सार मंतर किता है तीन तो पंदरा और टीन कितना आ गया अठारा ठीक है इसी तरीके से जब मैं साथमा पद निकालूँगी तो सार मां पद निकालूँगी तो इस छटे बद में यानि कि इस अठारा में जोड़ूँगी सार मंतर को तीन को तो आठारा और टीन कितना आ गया एकटिस ठीक है फिर आठमा निकाल पद दो इस इकटिस पे जोड़ूँगी तीन को तो इकच और टीन कितना आ गया ठोब दो जॉथ कि इस इस्टडीके से जब हम आगे के आपे जसे dependency हैं हम आगे के चाहिए जितने पद हम निकाल सकते हैं बस इसका से पहने हारी falar जुर्वासं तो फ़िए पसे से नाट बत इंकाल ना होकतो हैoh अससीन हो है जाघूंज कोन क्यों शेरी का प्रदम समय निकाल्या पंड टि निकाल्या होता है उसके बाद इसमा पने काल लाऍस ने लोगाल मों तो फ़िसेशन आदा न हमाने चाइंदम